शोनोगो दोखीनों हावा प्रिम्कोरेचियामी लेगेचे चुखेते नेशा दिक भुलेचियामी नमश्कार मैं शर्बानी आप सबी का स्वागत करती हूँ हमारे इस यूट्यूब चैनल अन इप्रोमो शर्बानी में जी हाँ मैं चानती हूँ मैं बहुत बुरा गाती हूँ पर मेरी आवास पे ध्यान मन दीजे इस गीत का एक हिंदी वर्जन है जिस किसी को भी याद आ रहा है इस गीत का हिंदी वर्जिन क्या है वो तुरन जाकर कमेंट बॉक्स में लिख दीजे हमें आप सब के कमेंट्स का इंतजा रहेगा आप में से बहुत सारे लोग समझ के हैं कि मैं आज किस महान सक्स के बारे में बात करने वाले हूँ आज मैं ऐसे ही एक लेजंडरी म्यूजिक कमबोजर स्वी सचिंदे बर्मन्ची के बातने में बात करने वाले हूँ जिनका जन 1 उक्टोबर 1906 में त्रिपुरा के एक रॉयल फैमली में हुआ था और उन्होंने अपने संगीत की सफर की शिर्वाद बंगला फिल्म से की थी और हम सभी में से बहुत सारे लोगों को ये भी पता है कि 1944 के बाद वो पूरे परिवार के साथ मुंबई आके बोस गये थे लेकिन इससे पहले वो कहां रहते थे क्या किसी को पता है जिहां वहसे लोगों को नहीं पता है इसलिए मैं शर्वानी अपने पूरे टीम के साथ में आपको कुलकाता के साल्टेंट पार के उस घर पे लेके चलती हैं जहां पे सचिन देव बर्मन जी अपने परिवार के साथ में माता जी श्रिमती निरुपमा देवी पत्नी श्रिमती मीरा देव और इकलोते सुपुत्र के साथ हम सब के प्यारे और दुलारे श्री राहुल दे पर्मन जी के साथ प्रहा करते थे राहुल दे पर्मन जी का बच्पन वहीं बीता है उसी के आंगन में वो पले बड़े है वो हम सब संगीत प्रेमियों के लिए सिर्फ घर नहीं है वो एक मंदिर है जहां पे सुरो की साधना और अराधना हुआ करती थी और आज भी वहां के एक एक दरो दिवार से उनके संगीत की गुंच सुनाई देती है तो आएए मैं शर्बानी अपने पूरे टीम मेंबर के साथ में मिस्टर दीब कुमार मुखर जी और मिस्टर दीवराज दत्ता के साथ में उस घर पे लेके जाते हूं जहां पे झाल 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 कि आई झाल विन के रहे कि विन अच्धियों沒錯 in अ आरी इता हुई्टते हमीशिया सचिन्देब बामन विकल्स तहीं मिरुपमतेaux So using इता है कि है समीरुपमर घबि I would request my cameraman to approach the camera to watch this store so you can see in detail till 1944 he used to stay permanently in this residence only along with his wife and son Dmitri Tahur the Permat and then after 1944 when he shifted when Swishetim Petvarmin he shifted to his Mumbai residence whenever he used to come to Calcutta he used to stay in this residence only now my cameraman will show you the entire house just you can have a look of this house from all the angles he will show you this heritage house which definitely needs conservation and restoration now I am just approaching towards the gate I will ask my cameraman to show the state of the house you see, its almost in a dilapidated state the walls are broken, the turrets are broken the balconies are not properly maintained and probably this building needs restoration immediately such a legendary figure, both father and son Sri Sachin De Paman and Rahul De Paman used to stay for long years in this residence only so it has got an archival value this residence has got an archival value as you can see the main entrance to the building we are showing now the main entrance to the building and its just an adjoining road to Dhapuriya in south Tulkatha it is south in Perth throughout or with the sociale part of the building the house is right ok thank you अवड़ेंस है जो जो परेशी रुटे अपूर लुटेंज़ अपर्ट कर रदाई है। जो बलत दोंच लोंचे वालपने आफ वालपने आफ। लोग जो टो सेटी सिर्ट प्रष्ट टो। प्रष्ट प्रष्ट पर परेज अवसट परेज़द ऑलपा है। वोग के वुजिदे बीप्राटर सेंडियोरी टूु जैङंने जो तो लेजांडरी मुजब एक्राइब तो यह लुजिड़ इकॉस लाख इना जार श्रुटर्ट्टर्ट पर इना चुझर वी झाल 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 झाल